हेलो एवरीवन, देखिए आज हम लोग अपना जो geography most important question discuss कर रहे हैं, इसका हमारा ये सेकंड लेक्चर है, ठीक है। पहला लेक्चर आपको मिल चुका होगा और उसमें हम लोगों ने पूरा पैटर्न डिस्कस कर लिया था किस हिसाब से ये सीरीज आपको चलेगी, ठीक है। चलिए सीधे क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला देखिए मैच दी फॉलोइंग का है। एक तरफ कह रहा है कि मतलब सूची एक और दो को आपको मिलाना है। इसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था, ये सबसे ईजी क्वेश्चन होते हैं क्योंकि अगर आपको एक दो पता है क्षेत्र तो आप इजीली क्या करेंगे कि उसमें आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए पहला अगर देखेंगे उकाई, उकाई देखेंगे तो ये कहाँ पे, गुजरात में, मतलब ए का दो, तो ए का दो अगर आपको पता चला तो सीधे अगर आ देखिए पहला ही पता चलते ही आपको आंसर आ गया, आपका टाइम भी बच गया और आपने सीधे जंप कर जाना है नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्योंकि देखिए ए में बस ये थोड़ा सा इधर रहेगा, ठीक है। देखिए ये इधर ए बी सी डी, ठीक है। तो अगर ए का दो मिला सीधे आंसर, आपको टाइम बचा, सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन जंप कर जाइए। अब देख लेते हैं, देखिए पतरातू देखेंगे झारखंड, पेंच, पेंच आप देखेंगे, पेंच है ना बाघ अभ्यारण्य, तो पेंच कहाँ पे, एमपी, डो, एक बच्चा डाबोल, डाबोल गुजरात में। अब देखिए एक तरफ कोयला एक तरफ देश है। वर्ल्ड हिस्ट्री में आप लोग को हम क्या दे रहे हैं, ठीक है, एक चीज़ है कि वर्ल्ड हिस्ट्री में मैक्सिमम क्वेश्चन, मतलब कि अगर दस क्वेश्चन आएंगे वर्ल्ड हिस्ट्री तो आठ आपको मैच दी फॉलोइंग से रिलेटेड या कुछ एरिया से रिलेटेड आते हैं कि स्पेशली कि कोयला क्षेत्र हो गया या फिर कौन सी दो तीन दे देगा, जैसे राइन रिवर कहाँ से निकलती है, या फिर ऐसा दे देगा कि ग्रेट लेक्स के आसपास की एरिया किस चीज़ के लिए फेमस है। ऐसे जो क्वेश्चन आते हैं मैक्सिमम, अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लिए तो आपको दस में से सात आठ क्वेश्चन सीधे डायरेक्ट डायरेक्ट क्या नाम है पी वाई क्यू से आ जाते हैं पंद्रह बीस साल का। तो इसीलिए आए हैं। कुछ चीज़ें आपको अभी हम बताएंगे, जैसे कि देखिए डोनेट्स हो गया, डोनेट्स आप देखेंगे जितने भी मैच दी फॉलोइंग क्वेश्चन आते हैं उसमें आपको एक चीज़ ये ज़रूर देखने को मिलेगा, तो जो क्वेश्चन बार बार आपके ऑप्शन में देखने को मिलता है उसको आपको एक अलग नोट्स बना लेनी और रट रट डालिए उसको कि वो कहाँ पे लोकेटेड है, क्योंकि इससे आपको सीधे आंसर मिल, मिलने के चांस रहते हैं, ठीक है। अब देखेंगे डोनेट्स कहाँ पे, डोनेट्स देखेंगे तो कहाँ पे होता है, यूक्रेन का क्षेत्र है, कोयला क्षेत्र, ठीक है। अब ये आप अगर पेपर उठाएंगे तो देखेंगे कि कितनी बार पूछा गया, और आपको डोनेट्स यूक्रेन पता ही होते हैं, आपको सीधे आप पता चल गया कि भाई देखिए दो ऑप्शन तो सीधे हट गए ना। अब आपको अगर आपको इसके अलावा भी नहीं पता है तो फिफ्टी परसेंट चांस हो गया ना सही होने का आपके पास, ठीक है। तो दो ऑप्शन हट गया। अब आपको बी वाला देखना, बी देखेंगे जो कुजनेट्स है ना, ये कहाँ पे, ये रसिया रूस का है, ठीक है। तो आ, बी का तीन होगा, बी का तीन होगा। देखिए ये ए का चार होगा, ए का चार होते ही देख सॉरी देखिए अगर आपको यहाँ पे ये था तो अगर आपको पता चल गया ए का चार, क्योंकि डोनर्स देखेंगे तो कई बार पूछा गया यूक्रेन, तो ए का चार होते ही आपके पास आंसर मिल गया। देखिए क्योंकि ए चार एक ही ऑप्शन है तो सीधे आंसर मिल गया आपको, टाइम यहाँ पे ही बचा, सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन पे जंप करना है। लेकिन अब देख लेते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भाई बहुत बार रिपीट होता है। तो डोनर्स यूक्रेन, फिर बी का तीन हो जाएगा, कुजनेस रूस, लंकाशायर, यूके और सार कहाँ पे, जर्मनी का। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, आप इसको नोट्स भी बना सकते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आप लोग मार्क कर सकते हैं। कह रहा किसी देश में उसकी भौगोलिक क्षेत्रफल का उच्चतम प्रतिशत वनाच्छादित है। ठीक है, तो इसमें कह रहा है चीन, इंडोनेशिया, जापान, भारत, जापान। तो कहाँ पे कह रहा उच्चतम वन आच्छादित है, तो देखेंगे कि अभी जो लेटेस्ट आया था डाटा इस इनका वर्ल्ड का 2015 में आया था। ठीक है, उसके अनुसार देखेंगे तो इसका आंसर आपको डी मिलेगा, जापान। ठीक है, जापान में देखेंगे टोटल 68.5% बना चलता है। ठीक है, और इंडोनेशिया में देखेंगे तो इंडोनेशिया में देखेंगे 50.2%। भारत में लेटेस्ट डाटा आपको देख लेंगे लगभग तेईस, ट्वेंटी थ्री आसपास है, तेईस दशमलव आठ ऐसे कुछ करके। चीन में 22। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये डाटा लेटेस्ट। वन, वनावरण वृक्षावरण आपको यूपी का अगर देने जा रहे हैं तो आपको इंडिया प्लस यूपी का दोनों को बताना चाहिए। यूपी में तो अभी जैसे बहुत लोग RO भी दे रहे होंगे, प्लस RO UPPSC में खूब सारे क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, इसमें कहेंगे तो एक वीडियो बना दी जाएगी जिसमें कहाँ पे मैक्सिमम वन वृद्धि हुई है यूपी के ज़िलों में, कहाँ पे मैक्सिमम पाया जाता है, कहाँ पे न्यूनतम है, तो ये क्वेश्चन थोड़ा देख के जाएगा, क्वेश्चन आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखने। <clears throat> अब देखिए यहाँ पे भी उद्योग पूछ रहे हैं, उसका लोकेशन पूछ रहे हैं। ठीक है, अब देखिए एल्युमिनियम, एल्युमिनियम देखेंगे तो इसका एल्युमिनियम फे, फेमस है जेके नगर, इसे देख लेते हैं जेके नगर। ठीक है, तो अगर वहाँ पे ऐसे करेंगे तो इसको ऐसे मान लेते हैं एक दो तीन चार। ठीक है, तो यहाँ पे चार, तो ए का तीन हो जाएगा, ए का तीन मतलब अब आपको सीधे दो में से आंसर निकालने हैं, दो तो सीधे इसको कट मार दीजिए। तांबा किसके लिए, तो जो आपने सुना होगा मलज खंड नाम, मलज खंड किसके लिए, तांबा के लिए फेमस है। ठीक है, कि बी का एक। ठीक है, अब दोनों में सेम है तो दो ऑप्शन अभी भी चल रहा है आपका। अब आया जस्ता, जस्ता सबसे ज़्यादा जो है टंडू नाम के जगह टुंडू यहाँ पे होता है, इसको टंडू या टुड्डू कहते हैं, तो जस्ता इसके लिए फेमस है। हो गया आपका सी का दो, तो इसका आंसर हो गया हमें बी। एक बचा जूट किसके लिए फेमस है, जूट भाटपाड़ा।
तो इसका आंसर हो गया ये बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं। अब देखिए राम सेतु शुरू होता है। देखिए ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट इस साल के लिए इसलिए है क्योंकि अभी देखेंगे कुछ दिन पहले मोदी जी भी यहाँ पे गए थे, ठीक है। तो कहाँ पे स्थित है ये पूरा फेमस चर्चा में बना हुआ था चीज़ें। तो राम सेतु कहाँ पे मोदी जी गए थे, जहाँ से एकदम राम सेतु स्टार्ट होता है। अगर आप लोगों ने न्यूज़ फॉलो कर रहे होंगे समाचार तो सीधे आपको इसको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो कहाँ पे गए थे, धनुषकोडी से। तो एडम ब्रिज यहाँ से राम सेतु यहाँ से प्रारंभ होता है और मोदी जी अभी तीन चार दिन पहले, मतलब तीन चार, मतलब within one week I think होगा, तो यहाँ पे आई थिंक इक्कीस तारीख को, हाँ, इक्कीस जनवरी को गए थे। तो इसका जो है आंसर आपको सीधे वहीं धनुषकोडी से स्टार्ट होता है। अब देखिए नेक्स्ट कहता है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। अब सुमेलित कौन सा नहीं है, तो इसमें देखेंगे कि कह रहे हैं कि बोलिविया टीन, ब्राज़ील लौह अयस्क, मैक्सिको चांदी, पेरू नाइट्रेट के लिए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा, देखिए बोलिविया क्या है, दक्षिणी अमेरिका का प्रमुख टीन उत्पादक देश है, ठीक है। तो इसका आंसर ये तो सही है, नहीं पूछ रहा है। अब, अब ब्राज़ील देखेंगे तो ब्राज़ील लौह अयस्क के सबसे अधिक यहाँ पे भंडार है, तो ये भी सही है। मैक्सिको देखेंगे तो चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक को में से एक है, तो ये भी सही है। लेकिन अगर पेरू देखेंगे ना तो ये पेरू बेसिकली नाइट्रेट नहीं, तांबा हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, स्वर्ण आदि के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी, क्योंकि ये बेसिकली तांबा, क्रूड ऑयल और स्वर्ण के लिए फेमस है। अब देखिए विश्व में ये देखिए कई बार क्वेश्चन आया तो, तो ध्यान रखिएगा, इसका एक ही डाटा कई साल से लगातार चल रहा है, ठीक है। तो देखेंगे कि विश्व में कुल कहवा उत्पादन के प्रतिशत की दृष्टि से शीर्ष क्षेत्रफल किसका है, तो इसका देखेंगे कि विश्व में कहवा उत्पादन में शीर्ष पे हमारा चल रहा है, हमारा मतलब कि ब्राज़ील चल रहा है। इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, ब्राज़ील, ठीक है। अब देखिए ब्राज़ील में सर्व सर्वाधिक उत्पादन होता है, लगभग देखेंगे तो पूरे वर्ल्ड की कहवा उत्पादन का बीस परसेंट अकेले जो है ब्राज़ील के उत्पादन करता है, ठीक है। अगर कभी क्वेश्चन आ जाए कि काफ़ी का घर किसको कहते हैं, ठीक है, काफ़ी का घर, तो इसका भी आंसर आपका ब्राज़ील होगा। ब्राज़ील को काफ़ी का घर कहते हैं। स्पेशली एक आप नाम में सुना होगा कि क्या होता है कि आ, क्या बोलते हैं उसको, साओ पाली, साओ पाली जो है काफ़ी के लिए पूरे वर्ल्ड में काफ़ी की समझ लीजिए मंडी कही जाती है, साओ पालो, ठीक है। और नेक्स्ट नंबर पे अगर देखेंगे तो फिर वियतनाम आ जाता है सेकंड पे, फिर कोलंबिया वगैरह थर्ड पे आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से दो तीन अगर क्वेश्चन कॉफ़ी से रिलेटेड या कहवा से रिलेटेड बनते हैं तो आपको यहाँ से तीनों चारों आंसर मिल जाना चाहिए। तो उत्पादन, फिर यहाँ पे क्या वर्ल्ड में लगभग बीस परसेंट के आसपास टॉप थ्री कौन उत्पादन होते हैं उसकी भी उन्होंने डिस्कस कर लिया। साथ में इसको क्या कहते हैं, कॉफ़ी का घर कहते हैं। प्लस अगर पूछ लिया कि साओ पोलो किसके लिए फेमस है, किस कहाँ पे लोकेटेड है, तो उसका होगा बी ब्राज़ील। अब देखिए एक तो ये कई बार क्वेश्चन आया तो इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट में मार्क करिए।
ठीक है, मैच द फॉलोइंग में। अब देखिए नदियों पे कौन से डैम है उसमें आता है स्पेशली देखिए कोलोराडो पे आस्टन बांध, दामोदर, करीबा या करीबा, पंचते पंचतेल हिल, नील, जाम्बेजी पे हूवर। तो इसमें आपकी मैच द फॉलोइंग करनी है कि किसमें मतलब किस नदी पे कौन सा बाँध स्थित है। अब देखिए पहले तो इसका देखिए कि कोलोराडो नदी पे हूवर डैम, कोलोराडो पर डी ए का चार। अब देखिए अगर आपको कोलोराडो आप देखेंगे, अगर मान लीजिए कि यहाँ पे चेंज भी होता है ना, अगर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट तीन चार अगर आपने लास्ट में ये नदियों से रिलेटेड वर्ल्ड लेवल पे मैच द फॉलोइंग देखेंगे तो तीन ऑप्शन में आपको तीन चार ऐसी नदियाँ हैं, ठीक है, तीन चार ऐसे डैम हैं, नदियाँ हैं जो आपको हर ऑप्शन में हो सकता है कि आपको जाम्बेजी या कोलोराडो हर में ऑप्शन दें, दो चेंज कर दें। हो सकता है फिर अगले आ, कई क्वेश्चन में आपको जाम्बेजी या नील दिखे और दो ऑप्शन चेंज कर दे। तो कुछ ऐसे नदियां हैं जो आपको हर ऑप्शन में दिखती हैं जिससे आंसर ईजिली निकाला जा सकता है। अब देखिए आपको पता है अगर कोलोराडो हुवर पे तो सीधे ए का चार आंसर आ गया, डी आपका आंसर, काम खत्म, टाइम भी बचा और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाएंगे। देखिए आप देख लेते हैं वैसे ये पंचतेल हिल कहाँ पे है, दामोदर पे, नील नदी पे, आश्रम बांध आपने बहुत फेमस है सुना होगा, जाम्बेजी पे, करीबा बांध, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा डी। अब कह रहे हैं कि निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा देश अपने कुल निर्यात से प्राप्त धन का लगभग दो तिहाई चावल के व्यापार से प्राप्त करता है, ठीक है। तो चावल के व्यापार से देखेंगे तो हालांकि अभी तो देखिए यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा आपका म्यांमार, ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। अब देखिए दो चीज़ यहाँ से एक और क्वेश्चन आपको बन सकता है कि वहाँ पे आ, मतलब आपको पता है कि दो तिहाई चावल अपने म्यांमार प्राप्त करता है, लेकिन वहाँ पे एक नदी है साल्विन, साल्विन और सेकंड है आपका इरावदी करके। इन नदियों की जो दोआब है ना इसको चावल का कटोरा कहा जाता है। साल्विन पूर्व में क्या होती है, सुनहरी त्रिभुज स्थित है जो अफीम के लिए भी फेमस है यहाँ पे, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर। कह रहा है निश्चित, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निश्चित आकृति में व्यवस्थित तारों का समूह क्या कहलाता है, ठीक है, निश्चित आकृति में व्यवस्थित तारों का समूह क्या कहलाता है, तो इसका हो जाता है नक्षत्र कहलाता है, बी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनजाति कहाँ पे लोकेटेड है। देखिए जनजातियों में भी अगर आप देखेंगे तो कुछ जनजाति जैसे कि यूपी वाला तो देखना ही है, लेकिन जो जैसे भूटिया हो गई, टोडा हो गई, जौनसौरी हो गई, अंडमान निकोबार वाली जितनी हो गई, इन सबको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कौन सो कौन नीलगिरी हिल्स पे पाई जाती है, कौन दीपावली को सो शोक के तौर पे मनाती है, कहाँ पे बहुपति प्रथा पाई जाती है, बहुपत्नी प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है, यही सब क्वेश्चन होते हैं, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसका देखिए देखते हैं, तो देखिए इसका आंसर देखते हैं। पहले तो एक तो आपको पता होगा सबसे ज़्यादा पूछिए थे सेंटलिनी, सेंटलिन जो है कहाँ पे, अंडमान निकोबार में होती है। तो डी का एक, हाँ तो डी का एक अगर आपको पता है, थोड़ा सा नंबरिंग इधर उधर है, डी का एक पता है तो आपको बचा ए और सी, इसी में डी में एक है, तो आपको ये पता चल गया कि भाई इसका आंसर बी नहीं हो सकता और डी नहीं हो सकता। अब बचा दो, दो में से हमें आंसर निकालने हैं। तो देखिए एक तो पता चल गया। अब टोडा, टोडा बहुत फेमस इसलिए है क्योंकि ये लोग दीपावली को शोक के तौर पे इन सबको, और इसमें बताइएगा कि बहुपत्नी प्रथा पाई जाती है या बहुपति प्रथा, ठीक है, तो इसके लिए फेमस है। और कहाँ पे टोडा, बेसिकली तमिलनाडु, तो सी का दो हो जाएगा। अब सी का अगर दो होता है तो इसका आंसर हो गया हमारा ए, ठीक है। अब देखिए इसी पे अगर आप देख लेते हैं बचे हुए, तो जो वीरहोर है झारखंड और भूटिया सिक्किम में, एक होती है भूटिया एक होती है भोटिया, तो दोनों को ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। अब देखिए दो चीज़, एक तो हमारी जो अ, इंडिया में कुछ जो अ, बंगाल की खाड़ी में नदियाँ गिरती हैं और अरब सागर में, हम लोग पहले लेक्चर में भी डिस्कस किए थे, यहाँ से खूब सारे क्वेश्चन आते हैं, थोड़ा सा कौन से डेल्टा बनाती हैं नदियों के नाम इन सबसे रिलेटेड। तो ये कह रहा है कि भारत के पश्चिमी घाट की नदियाँ डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं। अब कह रहा है कि वे छोटे प्रवाह क्षेत्र एवं अपेक्षाकृत कठोर चट्टानों से क्या होती हैं, प्रवाहित होती हैं। तो सिंपल सी बात है, अगर देखिए सिंपल सी चीज़ होती है कि इसमें व्याख्या कर रहे हैं या नहीं, तो बीच में ऐसे लगाइए क्योंकि। अभी देखिए कह रहा है कि भारत के पश्चिमी घाट की नदियाँ डेल्टा का निर्माण नहीं करती क्योंकि वे छोटे प्रवाह क्षेत्र एवं अपेक्षाकृत कठोर चट्टानों पर प्रवाहित होती हैं। तो पूरी सेंटेंस कंप्लीट हो रहा है, व्याख्या कर रहा है ना कि भाई इसलिए नहीं होता कि ये रीज़न है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, क्योंकि देखिए पश्चिम भारत की नदियाँ क्या होती हैं, डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं क्योंकि वे चट्टानों से प्रवाहित होने के कारण तो आ, मतलब वही कठोर होती हैं इस सबसे, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मतलब ए आर दोनों सही है और सही व्याख्या कर रहा है। तो सिंपल सी बीच में पहले एक बार क्योंकि लगा के देखा करिए कि इसका सेंटेंस कंप्लीट हो रहा है या नहीं, तो दोनों का अगर कंप्लीट हो रहा है, रीज़न एग्जैक्ट हो रहा है, तो आंसर सीधे हो जाएगा। देखिए मैच द फॉलोइंग वन्य जीव अभ्यारण्य से आते ही आते हैं, तो सीधे देख लेते हैं जो फेमस हैं आप चर्चा में उसको ध्यान रखिएगा। देखिए डाचीगाम बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है जम्मू कश्मीर में। यहाँ पे एक पाया जाता है कि एक पशु पाया जाता है, वो जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु भी है। तो थोड़ा सा आप लोग उसको जो है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है, कि कौन सा है। और डाचीगाम सिंपल से डाचीगाम में नेशनल पार्क में जो है कौन किस पशु या जानवर के लिए फेमस है।
केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य, सीधे ए का चार हो गया, ए का चार देखिए, ए का डाची गाम पता है आपको आंसर मिल गया है एक ही चीज़ से, लेकिन देख लेते हैं बी का देखेंगे तो राजस्थान होगा, बी का दो ही होगा, सी का एक हो जाएगा कान्हा एमपी। पेरियार देखेंगे, पेरियार कहाँ पे, तो पेरियार फेमस है आपको केरल में, ठीक है। पेरियार एक रिवर भी है वहाँ पे लोकेटेड, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। निम्नलिखित देशों में कुल रेलवे लंबाई की दृष्टि से अवरोही क्रम में देखिए, रेलवे लंबाई के क्रम में अवरोही के क्रम में देखना है सीधे इसके देखिए रेलवे की लंबाई, इसको थोड़ा सा जब भी आप देखा करिए तो थोड़ा सा करंट में जो चर्चा में रहती है अपडेट कर लिया करिए। अब देखिए इसमें ट्रांस साइबेरियन रेल है तो रसिया का नाम नहीं है तो सीधे वो दिमाग से हटा देना कि नहीं वहाँ पे रसिया होगा, तो इसमें ध्यान रखना। अभी देखेंगे लेटेस्ट जो डाटा है इसका आंसर हालांकि आयोग ने डी माना है, लेकिन इसका आंसर हालांकि डी ही होगा, लेकिन इसमें देखेंगे तो अमेरिका में, ठीक है, यूएसए में, फिर आता है सेकंड नंबर पे वर्ल्ड लेवल की हम बात करें, फिर रसिया आता है, ठीक है, रसिया के बाद आप देखेंगे चीन आता है, देन इंडिया, फिर कनाडा, ठीक है। तो इसमें इसका जो है थोड़ा सा इसको यहाँ पे रहेगा, लेकिन इसका आयोग ने डी आंसर माना तो इसको हम लोग डी ही मानेंगे। आप कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन एक व्यस्ततम समुद्री मार्ग है, तो इसमें कह रहे हैं कि पनामा नहर, उत्तरी Atlantic, Cape of Good Hope, Suez नहर। तो इसका देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, क्योंकि सबसे व्यस्ततम समुद्री मार्ग है उत्तरी अटलांटिक। यहाँ से देखेंगे तो बेसिकली उत्तरी अटलांटिक से यहाँ से यूरोप और अमेरिका के बीच सबसे व्यापार का सबसे प्रमुख एरिया यही है उत्तरी अटलांटिक, ठीक है। अब उत्तरी अटलांटिक थोड़ा सा आप लोग मैप में जाके देखिएगा कि कहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है, वर्ल्ड मैप में। कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन एक देश बहुत महत्वपूर्ण यूरेनियम अयस्क निक्षेपण के लिए जाना जाता है? यूरेनियम, तो इसका आंसर देखिए कनाडा, पाकिस्तान, चीन, जैरे। तो यूरेनियम अयस्क के सबसे ज़्यादा फेमस देखेंगे ऑप्शन में से पूछा जा रहा है, तो यूरेनियम अयस्क में इसका आंसर हो जाएगा कनाडा, ठीक है। लेकिन अगर प्रेजेंट टाइम में लेटेस्ट डाटा के अनुसार आप देखेंगे तो वर्तमान में कजाकिस्तान, ठीक है, कजाकिस्तान यूरेनियम के भंडारण और उत्पादन में फर्स्ट नंबर पे कौन है? कजाकिस्तान, ठीक है। अब जापान लगभग आत्मनिर्भर है, किस पे निर्भर है? बॉक्साइट में, तांबा पे, लौह अयस्क में, खनिज तेल में, किसमें जापान? तो देखिए जाहिर सी बात है जापान कभी आपने एक तो खनिज तेल इन सब के लिए आपने नहीं सुना होगा, तो बेसिकली इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी, क्योंकि जापान क्या करता है, इसको जितनी आवश्यकता होती है उसका लगभग 93.75% अकेले खुद तांबा अपना उत्पादन कर लेता है। तो इस एरिया में माना जाता है कि भाई वो लगभग आत्मनिर्भर है।
देखिए इसका आंसर तो हालांकि इसका ऐसे होगा कि अभी देखिए प्रेजेंट टाइम में भी हमने कुछ दिन पहले एक कृषि समय उत्पादन समय आंकड़े पूरा एक सीरीज लॉन्च की थी, तो देख लीजिएगा उसका लेटेस्ट डाटा वाली। तो इसका देखिए यूपी नंबर वन पे है, देन महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक और फिर हरियाणा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी, यूपी, महाराष्ट्र, कर्नाटक, हरियाणा। निम्नलिखित में से कौन सा सदाबहार वन पाया जाता है? निम्नलिखित में से कहाँ पर सदाबहार वन पाया जाता है? कहाँ पर सदाबहार वन पाया जाता है बताइए। तो अभी देखेंगे तो सदाबहार वन क्या होते हैं, हमेशा जो हरे भरे होते हैं, ये उन क्षेत्रों में पनपते हैं जहाँ औसत तापमान क्या होता है, लगभग 25 डिग्री सेल्सियस से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस तक के बीच में जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे ये पनपते हैं। और लगभग इनको क्या चाहिए, 200 सेंटीमीटर से अधिक, मतलब 200 सेंटीमीटर के आसपास इनका जो है वर्षा इन सब की ज़रूरत होती है। तो इसमें देखेंगे इसका आंसर हो जाएगा हमारा पश्चिमी घाट में क्या होता है, सबसे ज़्यादा सदाबहार वन वाले क्षेत्र यहाँ पे पाए जाते हैं, वन पाए जाते हैं पश्चिमी घाट। अब पश्चिमी घाट जो आपने देखा होगा कि गुजरात से लेके और पूरी एरिया, तो इस एरिया में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। भारत के किस राज्य में, ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है? तो देखेंगे सबसे ज़्यादा भूमि गन्ने की खेती, ये तो कई साल से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। और गन्ने का उत्पादन, गन्ना से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे तो आ, बहुत ही बार यूपी में पीसीएस में गन्ना से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। तो इसका आंसर ये है, यूपी है। दो तीन चीज़ आता है गन्ने से रिलेटेड क्वेश्चन की, एक तो उत्पादन में, एक तो गन्ने में कौन सा है कुल उत्पा भूमि में चीनी के रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, प्लस सबसे अधिक एरिया किसमें है। और कभी-कभी आपको साउथ मतलब कि ऐसे देता है कि भाई गन्ने की उत्पादकता में तमिलनाडु जो या साउथ में कोई स्टेट की वहाँ की क्वालिटी अच्छी है, इससे क्वालिटी से रिलेटेड या ज़्यादा उसमें शर्करा या चीनी उत्पादन होती है, तो ऐसे एक, एक दो बार क्वेश्चन आए, उसको हम लोग अगले कुछ वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। लेकिन देखिए हमारी कोशिश ये है ना कि अगर वो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं हम लोगों ने एक यहाँ पे मान लीजिए क्वेश्चन दे दिया गन्ने से रिलेटेड, तो उस गन्ने से पे हम लोग को नहीं फोकस करना, उसका तो आंसर मिलेगा, लेकिन उससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन बन सकते हैं और जहाँ तक जितनी भी पॉसिबिलिटी हो यहाँ पे डिस्कस कर सकें, तो उस टॉपिक से रिलेटेड अगर आप क्वेश्चन पूछ लिया जाता तो आपको पेपर में कोई प्रॉब्लम ना हो, सीधे सॉल्व हो जाए, ठीक है। निम्नलिखित जिलों में से किसका अचानक, अब देखिए ये काफ़ी फेमस है, अभी अपने केदारनाथ त्रासदी वाला वो जो सुना था बात ना, तो वही पूछ रहे हैं कि दो हज़ार जून दो हज़ार तेरह में मंदाकिनी नदी पर त्वरित बाढ़ के का प्रमुख कारणों में से एक है। सबसे पहली पहली चीज़ तो ये देखनी है कि भाई केदारनाथ के पास से कौन सी नदी बहती है निकलती है, तो वो मंदाकिनी, ठीक है। आपको क्वेश्चन से ही एक आंसर मिल गया, ठीक है। अब ये कहाँ से निकला था, तो आपने बहुत ही बार सुना होगा, तो ये चौराबारी ग्लेशियर था, जहाँ से क्या हुआ था, वो एक फ्लैश फ्लड आई थी, तो ये इसका आंसर ए हो जाएगा, चौराबारी झील।
भारत में अधिक से अधिक सोयाबीन उत्पादन में कौन से, तो सोयाबीन उत्पादन में अभी जो आपको लेटेस्ट डाटा है, अगर आपने वीडियो देखी होगी तो उसके अनुसार आपको इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बतानी है, ठीक है। कृषि संबंधित आंकड़ों से संबंधित अभी विद इन वन वीक आपको एक वीडियो, बहुत ही छोटी सी वीडियो, आई थिंक पंद्रह बीस मिनट की ऐसे कुछ होगी, आप देखिएगा उसको, तो इसका आंसर उसके बाद इसमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सीधे उत्पादन में सोयाबीन में कौन है नंबर वन पे। अगर आप नो एक दो तीन तीनों टॉप थ्री बताइएगा, याद करके जाइएगा। देखिए इसका भी आंसर मैच द फॉलोइंग में एक तो अभी हम लोगों ने ऊपर डिस्कस किया कि डाचीगाम कहाँ पे है, ठीक है। अगर दाचीगाम देखिए कहाँ पे, जम्मू कश्मीर, ए का दो, तो ए का दो आपको पता चल गया तो आंसर बी मिल गया। अब आपको डायरेक्ट डिस्कस नहीं करना इसका। हालांकि पापी कोड़ा देखेंगे तो पापी कोड़ा नाम से आंध्र प्रदेश, सरिस्का काफ़ी फेमस है कहाँ पे, राजस्थान के लिए, और बंदीपुर कहाँ पे, बंदीपुर काफ़ी फेमस है कर्नाटका में, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहना है कि दिल्ली, अब देखिए ये कह रहा है कि दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय में यमुना मृत हो जाती है, ठीक है। आपने देखा होगा गर्मियों में ना यमुना के मतलब जल बहाव या पानी काफ़ी कम हो जाता है और सूखने की स्थिति आ जाती है, स्पेशली दिल्ली से आगरा के, और प्रदूषण की ज़्यादा मार भी यहाँ पे रहती है यमुना में, दिल्ली और आगरा के बीच में। असत वाहिनी नदियाँ हैं कह रहा है दिल्ली, ठीक है, सॉरी यमुना, देखिए पहला फिर से देख लेते हैं, कहना दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय में यमुना नदी मृत हो जाती है, यमुना असतत वाहिनी नदी है। अब देखिए सबसे बड़ी बात कि अगर आपको यहाँ पे एक चीज़ पता कि कोई स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, तो इसमें देखना ही नहीं कि व्याख्या है नहीं, क्योंकि देखिए यमुना क्या सतत वाहिनी एक नदी है, हिमालय से निकलती है, हाँ कहाँ पे गंगोत्री हिमालय, उन सब पे आप पूरा डिटेल में बताइएगा। तो ए पता चल गया आर गलत है, तो इसमें एक ही ऑप्शन में होता है ना कि आर गलत है, तो सीधे इसका सी आंसर मारना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में प्रमुख ज्वालामुखी द्वीप है, ठीक है। भारत में ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट कई बार पूछा गया है और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन कई बार पूछा गया। तो देखेंगे जो टर्सरी और टर्सरी युग के आसपास अधिकांश भारत में क्या थी, कहते हैं कि ज्वालामुखी का क्या था, अभाव था। लेकिन नवीन ज्वालामुखी क्रियाओं के अगर उदाहरण देखेंगे तो एक हमारे यहाँ बैरन द्वीप है। बैरन द्वीप बंगाल की खाड़ी में कहाँ पे है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे यहाँ इसको एक क्या कहते हैं कि ज्वालामुखी बैरन आइलैंड को एक ज्वालामुखी द्वीप के रूप में संज्ञा दी जाती है, ठीक है। हालांकि बहुत टाइम पीरियड मतलब लगभग 1800 कुछ के आसपास इसमें उद्गार हुआ था, तब से ये शांत है, लेकिन इसको ब-, अ, जो है ज्वालामुखी आइलैंड के नाम से बैरन द्वीप को कहते हैं, ठीक है। आइलैंड अब की बार इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, स्पेशली अंडमान निकोबार और मालदीव, अ, मालदीव कह रहे हैं, अ, ये लक्षद्वीप, मालदीव और लक्षद्वीप कन्फ्लिक्ट की वजह से क्वेश्चन बन सकते हैं, थोड़ा सा संभावना है। और उसमें बस ट्रेडिशनल से क्वेश्चन आते हैं, उसको हम लोग देख लेंगे। निम्नलिखित बांधों में से कौन से बेतवा नदी पर बनाया गया है, ठीक है। बहुत ही सिंपल हम लोग डिस्कस कर लिया, बेतवा नदी पे कौन सा बांध बनाया गया है, तो बेतवा नदी पे है, देखिए ललितपुर जिले में देखेंगे बेतवा नदी पर राजघाट कहाँ पे है, ये है हमारा यूपी के ललितपुर, ठीक है। ललितपुर ज़िले में कोई होगा ललितपुर से तो बताइएगा। इसमें ललितपुर ज़िले में, अ, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार ने बराबर सहयोग से क्या हुआ, इसमें जो है एक बांध बनाया है और उत्तर, ललितपुर, झांसी, जालौन और हमीरपुर ये जो ज़िले हैं ना, इन सबसे सिंचाई की सुविधाएं इससे उपलब्ध होंगी, इसलिए बनाया गया है। तो इम्पोर्टेंट है। यूपी में नदियों और उसमें से केन बेतवा लिंक जो परियोजना थी उससे क्वेश्चन आते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखनी है। निम्नलिखित नदियों में से किसको दक्षिण की गंगा कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन कई बार लोगों को हो जाती है, किसमें हो जाती है, कावेरी और गोदावरी में, ठीक है। तो कावेरी नदी को कहते हैं दक्षिण की गंगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और बूढ़ी गंगा कभी-कभी इसको ऑप्शन में गोदावरी को कह देते हैं, तो दक्षिण की गंगा लेकिन कावेरी को, इसका आंसर आयोग भी मानता और ये ऑथेंटिक है। क्या निम्नलिखित, अ, अ, भारत के निम्नलिखित तटों में से कौन कृष्णा डेल्टा कैम्प, अ, अ, कमोरिन के मध्य स्थित है? तो देखेंगे तो, अ, इसका आंसर हो जाएगा, पहले हम लोग थोड़ा दे-, देख लेते हैं। तो कोरोमंडल तट कुमारी अंतर्द्वीप से लगातार कृष्णा नदी डेल्टा तक फैला हुआ है, ठीक है। जो है कौन सा, कोरोमंडल तट जो है आप देखेंगे तो एक एरिया है वहाँ पे कुमारी अंतर्द्वीप से लेकर देखेंगे तो कृष्णा नदी जो डेल्टा है ना वहाँ तक फैला हुआ है कोरोमंडल। इसे कर्नाटक भी कहा जाता है क्योंकि यहीं पे कर्नाटक पूरी जो मिल के पूरा कर्नाटक वाला एरिया बन जाता है। और यहाँ पे काप मिट्टी का मैदान, ठीक है, यहाँ पे एक बार क्वेश्चन आता है काप मिट्टी कहाँ पाई जाती है, तो यहीं पे पाई जाती है। आप देखेंगे काप मिट्टी का मिट्टी का मैदान भी पाया जाता है, ठीक है। और आपको बताना कि जो अभी एक जो हमारा श्रीहरिकोटा है ना, अपना प्रक्षेपण जहाँ से इसरो का प्रक्षेपण, मतलब प्रक्षेपण किया जाता है स्पेशली, तो श्रीहरिकोटा किस द्वीप पे स्थित है? श्रीहरिकोटा कई बार क्वेश्चन ये भी आया। अच्छा देखिए अब विश्व का, विश्व में से निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है? सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत वर्ल्ड में कौन सा है? तो माउंट कोटोपैक्सी को माना जाता है, ठीक है, वर्ल्ड में सबसे ऊंचा, इसका आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से किसको पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है? अब देखिए पर्ल ऑफ साइबेरिया कहते हैं कि आप देखिए पर्ल ऑफ साइबेरिया बैकाल झील को कहते हैं। अब देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित उद-, किस उद्योग की अवस्थिति के लिए कच्चे माल की उपलब्धि मूल कारक नहीं है, ठीक है, मतलब कच्चे। अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स, अब यहाँ पे शर्करा के लिए अगर ये देखिए ऐसे कुछ क्वेश्चन आते हैं आपको लॉजिकली कर सॉल्व करेंगे तो ईजिली हो जाएगा। कह रहा है कि निम्नलिखित किसको उद्योग की अवस्थिति के लिए कच्चे माल की उपलब्धता नहीं होती है, तो कच्चे माल के लिए देखिए शर्करा देखेंगे तो गन्ना क्षेत्र और पानी इन सब की जहाँ पे एरिया होगी उसके लिए वो चाहिए। सीमेंट के लिए प्रॉपर मशीनरी प्लस जहाँ पे वो पहाड़ होते सीमेंट वाले जिससे निकाली जाती हैं जिप्सम इन सब के मिला के, लौह इस्पात लोहा इन सब के इस्पात के ये भी ज़रूरी है कि भाई इसको कच्चा माल, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको कच्चे माल के नहीं, इसको आप कहीं भी लगा के चीज़ों को डेवलप कर सकते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक्स इसका आंसर हो जाएगा सी, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए नहीं होता। अब कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है, ठीक है। अब देखिए अभी हम लोगों ने एक टुला करके था किसी क्वेश्चन में देखा था तो ये रूस में है। अब देखिए घुमा फिरा के क्वेश्चन वहीं से बनते जो हम लोगों ने डिस्कस किया है। वेस्ट मिडलैंड देखेंगे तो बर्मिंघम में है, सही सुमेलित है ये भी, ये भी। लॉरेन, लॉरेन कोयला क्षेत्र फ्रांस में है, ठीक है। हो सकता है अगली बार आपको क्वेश्चन यहीं से बन जाए कि भाई लॉरेन कोयला क्षेत्र कहाँ पे अवस्थित है, तो उसको फ्रांस, जर्मनी, इटली ऐसे दे देगा। प्लस या तो फ्रांस, निम्नलिखित में से फ्रांस का कोयला क्षेत्र कौन सा है, तो आपको इससे दे देगा, तो उसमें लॉरेन दे देगा ऑप्शन। तो ऐसे क्वेश्चन यूपी में ऑप्शन के थ्रू वो या क्वेश्चन के थ्रू ऐसे घुमा के क्वेश्चन कई बार सेम क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो ध्यान रखिएगा ये भी सही है। अब अच्छा एक एड्रियाटिक, एड्रियाटिक सागर की रानी देखेंगे ना, तो ये रोम नहीं, ये वेनिस इटली को कहा जाता है, ठीक है। रोम को कहते हैं क्या, रोम को आपने सुना होगा, इसको कहते हैं सात पहाड़ियों का नगर कहते हैं रोम को, लेकिन एड्रियाटिक सागर की रानी कहते हैं वेनिस इटली को, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर हमारा ए होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं कि आपको मैच दी फॉलोइंग करनी है। एक तरफ ज्वालामुखी एक किस देश में स्थित है। देखिए अब एक एक चलते हैं कि सबन काया कहाँ पे स्थित है, तो ये देखेंगे पेरू में।
माउंट एटना, माउंट एटना काफ़ी फेमस है, देखिए कई बार पूछा जाता है, तो माउंट एटना इटली में, ठीक है। अब सबन का अगर पेरू में पता ए का दो, तो ए का दो, हालांकि आपको आंसर यहीं से मिल गया, लेकिन हम लोग देख लेते हैं। देखिए बी का माउंट एटना इटली में है। कोलिमा कहाँ पे? कोलिमा मैक्सिको के लिए। मेरापी भी बहुत ही ज़्यादा फेमस है, सबसे ज़्यादा ये इंडोनेशिया में है, तो इस सबसे ज़्यादा मेरापी फेमस है, आपको कई बार पूछा जाता है। और माउंट एटना, तो दो चीज़ तो आपको हंड्रेड परसेंट याद होनी चाहिए, कहीं पे नोट करके इसको याद करिएगा। कह रहा निम्नलिखित देशों में से किसकी समुद्र तट रेखा जो मतलब सी बाउंड्री है, समुद्र तट रेखा है, किसकी सर्वाधिक लंबी है, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा अगर मैप में आपको आइडिया होगा कि अच्छा वर्ल्ड पे देखा होगा आपने कभी, तो सीधे कह देंगे अच्छा किसकी लंबी है, कनाडा, ब्राज़ील, इन सब पे, ठीक है। तो समुद्र तट की सबसे लंबी अगर देखेंगे तो इसमें कनाडा की है। अब आपको एक चीज़ और बतानी है कि दो ऑप्शन क्वेश्चन देखनी है कि भारत में किस राज्य की, हालांकि हम लोगों ने शायद फर्स्ट लेक्चर में इसको डिस्कस भी किया था, लेकिन उसको बिना देखे आपको इसका आंसर कर देना कि भारत में किस राज्य की समुद्री तट रेखा सबसे लंबी है, ठीक है। तो आपको ये होमवर्क है, बताइएगा। निम्नलिखित युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अब देखिए कौन सी सुमेलित नहीं है, तो देखेंगे इसका आंसर हो जाएगा आपका, इसका सुमेलित बी हो जाएगा, ठीक है, इसका बी आंसर। अब जबकि और सब ध्यान रखिएगा, बॉइलिंग झील डोमिनिका में है, रेड लैगून बोलिविया में, ग्रेट स्लेव झील कहाँ पे, कनाडा में है। देखिए प्रजातियों से संबंधित क्वेश्चन तो आते ही हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा, प्लस उनकी विशेषताएं। क्या निम्नलिखित प्रजातियों में से किसे उत्तरी अमेरिका का मूल निवासी संबंधित, मूल निवास, ऐसे निम्नलिखित प्रजातियों में से में से किससे उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी संबंधित है? तो उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी संबंधित है मंगोलाइड से, ठीक है। इसकी विशेषताएं क्या होती हैं? इनकी के पीले भूरे रंग के होते हैं लगभग, इनकी जो मुख्य विशेषताएं होती हैं। इनके विशिष्ट लक्षण सबसे ज़्यादा होती है कि इनकी तीर क्या होती हैं, तिरछी आंखें जो भारी पलकों के कारण मुड़ी हुई होती हैं। और इनको क्या उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका इनको रेड इंडियन मंगोलाइड के शारीरिक लक्षण जो हमारे रेड इंडियन होते हैं इनसे थोड़े बहुत मिलते रहते हैं मंगोलाइड, इनकी तिरछी आंखें फेमस हैं इसलिए। तो इसका आंसर होगा सी। निम्नलिखित देशों में से कौन सा बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन है? बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन देखेंगे तो कहाँ पे होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑस्ट्रेलिया। देखिए ऑस्ट्रेलिया में क्या होता है, सबसे ज़्यादा उत्पादन और इसके पास सबसे ज़्यादा भंडारण भी है बॉक्साइट का। कह रहा है विश्व में यूरेनियम का बृहत्तम पाया जाता है। यूरेनियम देखेंगे कहाँ पे, तो यूरेनियम के लिए भी देखेंगे ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। और हालांकि अभी जो है खनिज संबंधी डाटा की आपको एक वीडियो मिलेगी, इसमें अगर मान लीजिए कि कहीं पे आपको चेंजेज या कुछ लगता है तो एक वीडियो मिलेगी आपको 15 से 20 मिनट में, जिसमें महत्वपूर्ण जो खनिज उत्पादन है उससे संबंधित हम लोग डाटा डिस्कस कर लेंगे, तो उसको आप लोग जरूर देखिए। कृषि संबंधी उत्पादन संबंधित आंकड़े वाला और एक खनिज संबंधित या लेटेस्ट जो खनिज डाटा हो सेंसेक्स से रिलेटेड, तो उसको हम लोग अभी एक दो दिन में आपको दे देंगे, तो उसमें आप लोग देख लीजिएगा पूरा। क्या निम्नलिखित में से कौन कौन जल लवणता प्रवणता को दर्शाता है, ठीक है। कई बार क्वेश्चन आया है कि कौन दर्शाता है, तो देखिए ये कई बार क्वेश्चन आया, तो सीधे इसको देखिएगा कि जल लवणता को हेलोक्लाइन, तो जल लवणता प्रवणता को हेलोक्लाइन। कह रहे हमारे उपग्रह में मृदु जल सर्वाधिक पाया जाता है। उपग्रह मतलब कि धरती की पूरी बात हो रही है, इसमें कह रहा है कि मृदु जल कहाँ पे सबसे ज़्यादा पाया जाता है, तो देखेंगे लगभग सेवेंटी परसेंट कहाँ पे जल का भाग है तथा उसमें सिक्सटी सेवन परसेंट क्या है, खारे जल पाए जाते हैं, ठीक है। और खारे जल पाए जाते हैं जिसमें से दो दशमलव पाँच परसेंट केवल क्या है, मीठे जल के स्रोत हैं। तो फ्रेश वाटर सबसे मीठे केवल टू पॉइंट फाइव परसेंट है। और शेष बचा हुआ मीठा जल लगातार क्या है, जल चक्र द्वारा वो अपना प्रोसेस होता रहता है कि भाई यहाँ पे वेपर बन के उड़ा, फिर बारिश हुई या हिमालय या ग्लेशियर के रूप में हो गया। तो मृदु जल का सर्वाधिक स्रोत देखेंगे तो महाद्वीपीय एवं हिमालयी पर्वतीय हिमालय मतलब स्थायी जो हिम होते हैं वो हैं। देखिए तो इसका एक आंसर हो गया हमारा सी। कह निम्नलिखित में सागरी राष्ट्रीय उद्यान, ये भी क्वेश्चन कई बार आया, कभी-कभी जामनगर भी आ, आ, मरीन नेशनल पार्क के नाम से पूछ लेते हैं तो जामनगर उसका आंसर होगा। कहना कि का, आ, कौन सा सागरी राष्ट्रीय उद्यान है, तो सुंदरवन, मन्नार की खाड़ी, भीतरकनिका, गहिरमाथा। तो इसका आंसर देखिए, भारत में समुद्री राष्ट्रीय पार्क मन्नार की खाड़ी एवं गुजरात के जो मरीन नेशनल पार्क है यहाँ पे अवस्थित है। मन्नार की खाड़ी आप देखेंगे, अब दो जगह है ना, तो मन्नार की खाड़ी में देखेंगे क्या है, मन्नार की खाड़ी जो तमिलनाडु राज्य में है। और चलिए इसको क्वेश्चन थोड़ा ना थोड़ा सा आपको फिर से समझा देते हैं क्या कह रहा है कि कौन सा सागरी राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। तो देखिए अगर देखेंगे समुद्री राष्ट्रीय उद्यान मन्नार की खाड़ी, ठीक है, मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु, जो तमिलनाडु है, अगर तमिलनाडु टी एन से लिखते हैं, तमिलनाडु के कहाँ पे, रामनाथपुरम पुरम जिले में मन्नार की खाड़ी में करीब 19 द्वीपों पर आधारित, 19 क्या है, आइलैंड बनाए हैं, ठीक है, समुद्र में 19 आइलैंड है, इन्हीं को मिला के क्या बनता है, एक राष्ट्रीय उद्यान बनता है। तो वो क्या है कि सागरी राष्ट्रीय उद्यान के लिए फेमस है मन्नार की खाड़ी, इसलिए बोलते हैं वहाँ पे। और लगभग आप देखेंगे तो इसकी स्थापना भी देख लेते हैं कि 1986 में की गई थी और लगभग इसकी टोटल एरिया देखेंगे तो छः दशमलव दो तीन किलोमीटर है, तो ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे जो हम लोग यूरेनियम वाला देख रहे थे ना, कहाँ पे गया, हाँ यूरेनियम में बृहत्तम, ठीक है। इसको हम लोग ऊपर डिस्कस किए थे, इसका आंसर ब्राज़ील, ब्राज़ील था। और प्रेजेंट टाइम में क्या है, कजाकिस्तान सबसे ज़्यादा वहाँ पे उत्पादन होता है वृहद भंडारण कजाकिस्तान। तो इसका ऑप्शन में अगर देखेंगे तो ब्राज़ील ऑप्शन के हिसाब से इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। देखिए ये ऐसा क्वेश्चन आपको सीधे यहाँ से कई आंसर एक साथ मिलेंगे, ठीक है। हालांकि सुमेलित सब आप देखेंगे विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात, ठीक है, कौन सा है, ये टुगेल, टुगेला नहीं, सब ये तो क्वेश्चन कई बार आया है, तो इसका हालांकि आंसर ये गलत है, इसका आंसर आपको ए हो जाएगा। लेकिन अब हम लोग देखें विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है एंजल वाटरफॉल, एंजल जलप्रपात, ठीक है, तो इसका आंसर ये होगा। और विश्व की सबसे बड़ी ताज़ी जल की झील सुपीरिया, विश्व की सबसे नौगम्य झील कहाँ पे है, मतलब नौकागम्य टिटिका, टिटिका लेक है। और विश्व की सबसे गहरी झील देखेंगे टंग, टंगनिका झील है। वेनेजुएला स्थित एंजल प्रपात को विश्व का क्या कहते हैं, सबसे ऊंचा जो है जलप्रपात कहते हैं। इसकी जो ऊंचाई है ना एंजल वाटरफॉल की, ये लगभग नाइन सेवन नाइन मीटर है, ठीक है। और जो अभी ये दिया ना टुगेला वाटरफॉल, ये कहाँ पे अवस्थित है, ये देखेंगे तो दक्षिणी अमेरिका में अवस्थित है, ठीक है। तो इससे कई क्वेश्चन आ सकते हैं और इसकी थोड़ा सा कम है, आप देखेंगे तो इसकी ऊंचाई नौ सौ अड़तालीस मीटर है टुगेला की, एंजल की नाइन सेवेंटी नाइन मीटर है, ठीक है। तो क्लियर हो गया ना। अब कह रहा है कि निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल दक्षिणी गोलार्ध में अवस्थित है। तो देखिए कालाहारी जो मरुस्थल है, ठीक है, ये दक्षिणी गोलार्ध में अवस्थित है। कालाहारी विश्व में विशालतम मरुस्थलों में से एक है, जिसमें लगभग करीब पाँच लाख बीस हज़ार वर्ग किलोमीटर की एरिया आती है। और ये देखेंगे तो बोत्सवाना अफ्रीका के मध्य स्थित है, बोत्सवाना, ठीक है, याद रखिएगा। अब कह रहे निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, तो सूती, देखिए इसमें हाँ एक चीज़ ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड जो हम लोग ना कि भाई डेट्रॉयट हो गया, नगोया हो गया, पंपास एरिया हो गई, या फिर कुछ ऐसे एरिया पूछ लेते हैं किसके लिए फेमस है, तो वो कुछ गिने चुने हैं वही नाम आते हैं। जैसे इसमें देखेंगे तो डेट्रॉयट जो है ना, ये किसके, ये क्वेश्चन कई बार आया, तो डेट्रॉयट सूती वस्त्र उद्योग के लिए नहीं फेमस है। डेट्रॉयट जो शहर है वो है एक तो अमेरिका का शहर है, ये अपने ऑटो मोबाइल उद्योग के लिए फेमस है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको ध्यान रखिएगा। और जो देख लिया इसमें क्वेश्चन आते ही आते हैं। कह रहा कि निम्नलिखित में से किस देश में उसकी कुल क्षेत्रफल का तीस परसेंट से अधिक क्षेत्र राष्ट्रीय पार्कों के अंतर्गत आता है, तो इसका आंसर हो जाएगा इजराइल का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया है, इजराइल हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे भारत में जैविक विविधता हॉटस्पॉट के रूप में पहचान किया गया है, ठीक है। अब देखिए जैव विविधता हॉटस्पॉट के रूप में अपना कौन सा एरिया है, तो अपना चेरापूंजी, ठीक है, चेरापूंजी होगा नहीं, गलत। ये नहीं देखना कि वहाँ पे ज़्यादा वर्षा होती तो वो होगा। अपने यहाँ जैव विविधता हॉटस्पॉट जो है कई बार क्वेश्चन आता है, बहुत ही माइन्यूट। अगर आपने इन्वायरमेंट इकोलॉजी इन सब की पीवाईक्यू देखा होगा तो इससे कम से कम हर साल ऑन एवरेज देखेंगे तो दो तीन क्वेश्चन आया था, बस वो थोड़ा थोड़ा कन्फ्यूजन कर देते हैं कि हमारे यहाँ की जैव विविधता हॉटस्पॉट के एरिया पूछ के। तो इसमें ध्यान रखना इसका होगा क्या, बी, पश्चिमी घाट होता है, ठीक है, अपने यहाँ पश्चिमी घाट है इसका। ये भी सुंदरवन भी नहीं, मानस भी नहीं है, चेरापूंजी भी नहीं। और जैव विविधता हॉटस्पॉट के बारे में थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए इंडिया में कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है, और इसके थोड़ी सी जो फंडामेंटल या डिफिनेशन होती है उसको भी देख के जाइएगा। निम्नलिखित में से कह रहे हैं कि विश्व की प्राचीनतम तथा सबसे गहरी झील कौन सी है। अब देखिए प्राचीनतम तथा सबसे गहरी झील देखें तो साइबेरिया की कौन सी है, साइबेरिया की बैकाल झील को विश्व की सबसे गहरी झील मानते हैं। इसमें लगभग गहराई मानते हैं कि फोर्टी सेवन हंड्रेड फीट गहरी है। और ये क्या है, एक दरार घाटी, मतलब वैली टाइप, घाटी टाइप की दरार घाटी जो होती है उसमें अवस्थित है पूरी ये साइबेरिया की बैकाल झील। तो ये सबसे गहरी झील में काउंट की जाती है, ठीक है। चलिए अपना लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चन है। इसमें देखिए इसका क्या होगा, देखिए स्वर्णिम त्रिकोण कहाँ पे जाएगा, स्वर्णिम त्रिभुज अपना चाइना से हो जाता है, तो ए का हो जाएगा आपका तीन, तो ए का तीन मतलब इसका आंसर तो आपको मिल गया कि भाई बी होगा। अब देख लेते हैं बी का चार मतलब बारमूडा से, बारमूडा त्रिकोण, उत्तरी अटलांटिक सागर। सुदूर पूर्व चावल का कटोरा किसको कहते हैं, अभी एक क्वेश्चन में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि चावल का अपने टू थर्ड परसेंट किसको कौन प्राप्त करता है, तो उसमें सुदूर पूर्व कहते हैं म्यांमार को, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन से क्वेश्चन कैसे मिलता है, अगर आपको ये पता था कि अगर वहाँ पे उस क्वेश्चन अगर आपने याद किया होगा, अगर आपने ध्यान दिया, आपको सीधे एक पता है कि हाँ अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था टू थर्ड अपने कुल आया निर्यात का चावल से प्राप्त करता है म्यांमार, ये याद है ना। अगर मान लीजिए और कोई भी आपको आंसर नहीं पता है तो इसमें देखना है कि अच्छा चावल का कटोरे की बात कर रहा है तो अच्छा म्यांमार मतलब सी का एक, तो सी का अगर एक आता है ना तो सी का एक सीधे आपको आंसर मिल गया, सोचे एक ही से आपको कोई मैटर ही नहीं करना। तो इसलिए थोड़ा सा आपको ऑप्शन ऐसे मैच करके देखनी होगी। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। जो भी डाउट कैसा लग रहा है आप ज़रूर फीडबैक कमेंट बॉक्स में बताइए, और कुछ भी डाउट हो तो ज़रूर, और जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, होमवर्क जो है उसके आंसर ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे बनेंगे और बनने की संभावना इस सीरीज में हम लोग वही डिस्कस करें यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, तो आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में उसके आंसर दीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।